Hey guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन सा फेस मास्क। इस फेस मास्क को अगर आप अप्लाई करोगे तो आपके फेस से पिगमेंटेशन रिड्यूस हो जाएगी, आपके फेस पर डार्क स्पॉट्स हैं, पिंपल्स के स्टेन रह गए हैं या फिर किसी भी तरह की डलनेस है आपके फेस पे, वो सभी रिमूव हो जाएगी। अक्सर क्या होता है, जब हम घर से बाहर जाते हैं तो हमारे फेस पर डलनेस हो जाती है और हम हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हमारे फेस की केयर कर पाएँ। तो ऐसे में आप एक इजी सा फेस मास्क बना के अप्लाई कर सकते हो, आपको इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं इस मास्क को किस तरह से प्रिपेयर किया जाता है। तो फेस मास्क बनाने के लिए हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट है कॉफ़ी। कॉफ़ी एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हर किसी की स्किन को सूट कर जाता है। साथ ही अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स के स्टेन रह गए हैं या फिर किसी तरह की पिगमेंटेशन है, उसको भी रिड्यूस कर देगा। तो मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून के करीब कॉफ़ी ले ली है, आप क्वांटिटी थोड़ी कम ज़्यादा भी कर सकते हो। अब हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट होगा बेसन। तो मैंने हाफ टेबल स्पून के करीब बेसन इसमें ऐड कर दिया है। बेसन हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा क्लीन एंड क्लियर बनाएगा, सभी की स्किन को सूट कर जाता है और सभी के घरों में इजीली अवेलेबल होता है। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी। अब हमारा थर्ड इंग्रेडिएंट है रॉ मिल्क। दोस्तों रॉ मिल्क क्या करेगा, हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाएगा। विंटर्स में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है तो उसको भी आ, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाएगा और ग्लोई बनाएगा हमारी स्किन को। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अभी हमें इसमें ऐड करना है टोमेटो जूस। तो इसमें वन टेबल स्पून के करीब टोमेटो जूस मैं ऐड कर दूंगी। सभी चीज़ों को कर देंगे अच्छी तरह से मिक्स। और अब हमें क्या करना है, इस फेस मास्क को अपने क्लीन फेस पे अप्लाई करना है। आप सबसे पहले अपने फेस को क्लीन कर लें रोज वाटर से या फिर फेस वॉश कर लें, जैसे भी आप कंफर्टेबल हैं उस तरह से अपने फेस को क्लीन कर सकते हैं। अच्छी तरह से अपने फेस को क्लीन करने के बाद आपको इस फेस मास्क को अप्लाई कर लेना है। इस फेस मास्क को आपको अपने फेस पे कम से कम 20 मिनट तक रखना है। आप चाहें तो आधे घंटे तक भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब ये प्रॉपरली ड्राई हो जाएगा उसके बाद आप हल्के गुनगुने पानी से अपने फेस को वॉश कर लेंगे। इस फेस मास्क को आपको हफ्ते में दो से तीन बार अप्लाई करना है। आप देखोगे आपकी स्किन में जितनी भी पिगमेंटेशन थी या फिर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल नजर आ रही थी तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा क्लीन एंड क्लियर हो चुकी है। जो भी इंग्रेडिएंट मैंने इसमें यूज़ किए हैं वो सभी बहुत नेचुरल हैं, आपके घर में ही अवेलेबल होंगे और आपकी स्किन को भी इजीली सूट कर जाएंगे। तो आप इस फेस मास्क को बना के ट्राई कर सकते हो, आपको इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होंगे। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें हनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके फेस को टोमेटो जूस नहीं सूट करता है तो आप उसको अवॉइड भी कर सकते हो। बट टोमेटो जूस क्या करेगा, हमारी स्किन पे जितनी भी पिगमेंटेशन है, जितनी भी डार्क स्पॉट्स हैं, उन सबको रिड्यूस कर देगा। तो आप सभी इंग्रेडिएंट को मिला करके अच्छा सा फेस मास्क बना सकते हो, बट आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, उतना ही फेस मास्क आपको बनाना है जितना कि आप एक बार में अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो। बहुत ज़्यादा फेस मास्क आपको बना के नहीं रखना है, क्योंकि फिर वो फेस मास्क उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहता है। आपको फ्रेशली मास्क बनाना है और अपने फेस पे अप्लाई करना है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।